Hello friends, आज की इस वीडियो में हम News Highlight Animation करने वाले हैं with using after effect और यह animation आपने almost दूराटी के सारे वीडियो में देखे होंगे तो बीना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक composition क्रेट किया है जिसका duration है 5 second और आप जो इधर asset देखे हैं उसे मैंने Photoshop में create किया है जिसका link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा वहाँ से आप download करके practice कर सकते हैं तो बीना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम सारे layer को select करके pre-comp कर देंगे और उसका नाम रखेंगे news उसके बाद एक solid create करेंगे और जिसके नाम रखेंगे background इन्यूस को select करके effect control से हम effect add करेंगे cc page turn और हम इस point को select करके कुछ इस तरह कर देंगे एंड यहां पर हम इससे कुछ पूरा frame के बार add कर देंगे ओके उसके बाद यहां पर की frame देंगे एंड कुछ frame आगे जाकर इससे हम करेंगे कुछ इस तरह ओके लिउप्रेस करेंगे keyframe select करेंगे f9 for easy is graph editor में जाके graph हम कुछ इस तरह कर देंगे एंड उसके बाद कुछ frame आगे जाकर अब हम save create करेंगे rectangle tool select करेंगे and rectangle create करेंगे and उसका blending mode करेंगे हम exclusion ok and उसे हम पहले set कर लेंगे अपने text के according ok and हम इसका anchor point कुछ इधर side बे करेंगे okay s प्रेस करेंगे for scale properties इसे हम पहले अनलिंक करेंगे and scale पर एक keyframe देंगे उसके बाद कुछ frame आगे जाकर एक keyframe और देंगे and first keyframe पर आकर हम इससे कर देंगे zero ok and keyframe को select करके f9 प्रेस करेंगे for easy case and graph editor में जाके हम graph को कुछ इस तरह create कर देंगे ok and हम इसका duplicate create करेंगे and same इधर last position पर आकर हम key press करेंगे and इसे हम कुछ करेंगे कुछ इस तरह ok उसके बाद हम accept और create करेंगे ok and इसका भी हम blending mode कर देंगे exclusion and इसका हम anchor point कर देंगे इधर and s plus करेंगे for scale properties I'll link करेंगे इसको scale पर एक key frame on करेंगे and and कुछ frame आगे जाकर एक key frame और देंगे and उसके बाद first key frame पर आकर हम इसे कर देंगे and key frame को select करके f9 for easy is graph editor में जाके हम graph को कुछ इस तरह create कर देंगे okay save q पर हम turbulent displace effect add करेंगे okay amount रखेंगे हम 15 size रखेंगे हम 20 and complexity रखेंगे हम 9 okay and same effect को ctrl c से copy करेंगे and बाकी के another step पर हम paste कर देंगे okay तो अभी आप देख से कुछ इस तरह create हुआ है तो अभी है कुछ बहुत fast जा रहा है वह हम news को हम थोड़ा slow कर देंगे key frame को पीछे करके and यह दोना key frame को select करके हम थोड़ा पीछे करेंगे and also उपर वाले key frame को भी हम select के थोड़ा पीछे करेंगे okay अब हम step layer को and news layer को select करके free com कर देंगे and इसका नाम रखेंगे news okay and उसके बाद and उसके बाद हमें png add करेंगे and उसका size हम कर देंगे increase and इसे हम कर देंगे पहले ट्रिम pre-press करेंगे for position and position पर एक key frame देंगे and कुछ frame आगे जाके हम इसे एक key frame और देंगे and फर्स्टव की frame पर आके हम इसे कर देंगे कुछ इस तरह okay slip को hold करके t-press करेंगे for opacity properties इस पर हम key frame on करेंगे and कुछ frame आगे जाके हम एक key frame और देंगे and फर्स्टव की frame पर आके हम इसे कर देंगे zero and सारे key frame को select करके f9 for easy ease and graph editor में जाके हम graph को कर देंगे कुछ इस तरह ओके तो इसे हम कुछ इस तरह रखेंगे and इसे हम थोड़ा कर देंगे पीछे ओके and कुछ frame आ गया आके हम एक same layer और create करेंगे कुछ इतना and text tool select करके हम एक नाम लिखेंगे step को select करके हम इसका color कर देंगे red कुछ इस color का and इसे हम लाएंगे यहाँ पर इसके according adjust करेंगे and text layer को select करके and step layer को select करके control D कर देंगे और copy and इसे हम लेके आ जाएंगे side में okay and इस text layer को select करके इसका नाम हम चेंज कर देंगे इसके according adjust कर लेंगे okay and इसका corner हम राउंड कर देंगे इसका नाम कर देंगे and इनका नाम लिख देंगे okay and बाकी के text layer और step layer को select करके precom कर देंगे इसका नाम देंगे इसका नाम इसका नाम कर देंगे and इसे हम adjust कर देंगे okay layer को select करके इसपर हम max add करेंगे कुछ इस तरह एम प्रेस करेंगे for box path keyframe on करेंगे एंड इसको select करके किसे हम कुछ ला देंगे इधर ओके एंड कुछ frame आगे जाकर हम इसे ला देंगे कुछ इधर ऐसा ओके एंड ग्यानव साले लेयर को भी select करके हम उस पर भी एक mark set करेंगे ओके एम प्रेस करेंगे for box path keyframe on करेंगे एंड इसको इनके corner को select करकर हम कुछ कर देंगे कुछ इस तरह ओके एंड कुछ frame आगे जाकर इससे हम कर देंगे कुछ इस तरह एंड इस keyframe को select करके हम इनके according set कर देंगे ओके सारे keyframe को select करके फ्रेस करेंगे f9 for easy is graph editor में जाके हम graph को कुछ कर देंगे कुछ इस तरह ओके तो अभी आप देख सकती हमारा एनिवसर ओके इससे हम ठोड़ा पीछे कर देते हैं एंड डिस इस आल्सो ओके तो अभी आप देख सकते हम आ रहा है निवसर कुछ इस तरह क्रेट वाट ओके अब हम इस पर विगल एड़ करेंगे newsletter को select करेंगे प्रेस करेंगे for position properties हर्ड को हर्ड करके लेफ्ट क्लिक करेंगे एंड इधर expression type open हो जाएगा वहाँ पर हम विगल एड करके हम इधर विदेंगे 2,4 ओके एंड आलसो हम पी एंजी एंट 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 को select करके प्रेंग कर देंगे ओके एंड इस पर भी हम प्रेस करेंगे for position properties अल्ड को हर्ड करके लेफ्ट क्लिक करेंगे एंड विगल इफेट एड करेंगे ओके यहाँ पर भी में फाई करूँगा यहाँ पर भी में फाई करूँगा ओके तो अभी आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह create हुआ है अधा हम ग्लो इफेक्ट एड करेंगे नियूस के लेर को select करके इस पर हम एड करेंगे deep glow एक्सपोजर करेंगे हम 0.2 एंड रेडिस रखेंगे हम 250 ओके यहाँ 300 ओके एंड सेम इफेक्ट को कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे एंड उसके उपर आल लेयर पर हम कंट्रोल भी से पेस्ट कर देंगे ओके तो भी आप देख सकते हैं कि कुछ किस तरह create हुआ है तो यहाँ पर हमारा इनी मसल create हो गया है अगर आपको यह tutorial पसंद आया है तो वीडियो को जरूर लाइक करें अगर आप चाहते हैं कि इस सेम इफेक्ट और प्रीमर प्रो में कैसे create कर रहा है तो आप कमेंट सेक्षन में प्रीमर प्रो लिख दीजिए मैं नेक्स टूटोरियल प्रीमर प्रो पे लिखे आ जाओगा कर दो आप जाओगा